Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy के टाइम पर आप कुछ भी खाते या पीते हैं तो इसका असर सीधे आपके गर्भ में पलने वाले बच्चे पर पड़ता है। तो आज हम बात करेंगे कि क्या pregnancy के टाइम में चावल खाना सही है, क्या आप इसको डेली खा सकते हैं, खाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और अगर खाएं तो कितना खाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चावल से आपको मिलता है कार्बोहाइड्रेट, जो कि एनर्जी का बहुत अच्छा सोर्स होता है। इसके अलावा इसमें विटामिन बी होता है, विटामिन डी और कैल्शियम भी होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चावल खा सकते हैं। चावल खाने से बहुत सारे फायदे भी होते हैं। कार्बोहाइड्रेट का अच्छा सोर्स है तो ये आपके बॉडी में एनर्जी देता है। pregnancy में अगर आपको थकान महसूस होती है, उठने बैठने में कमजोरी फील होती है, तो ऐसे केसेस में अगर आप चावल खाते हैं तो आपकी कमजोरी दूर होगी। इसके अलावा जिन महिलाओं को मतली की प्रॉब्लम होती है, उल्टियाँ होती हैं, नौजिया रहता है, तो उन महिलाओं के लिए चावल फ़ायदेमंद रहता है। और चावल खाने से आपको नींद भी अच्छी आती है। अगर आपको pregnancy में नींद नहीं आती है, नींद की प्रॉब्लम है, तो थर्ड ट्राइमेस्टर में ये प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ऐसे में अगर आप चावल खाती हैं तो आपको फ़ायदे मिलेंगे, आपको नींद अच्छी आएगी। चावल में आयरन और फॉलिड भी होता है। चावल खाने से आपके शरीर में खून की कमी नहीं होगी और फॉलिड जो है वो बच्चे के लिए भी बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा चावल में फाइबर भी होता है, जिससे आपको pregnancy में कब्ज की प्रॉब्लम नहीं होती है। और ज़रूरत से ज़्यादा अगर आप चावल खाते हैं तो आपका वज़न बढ़ जाएगा, इससे आपकी डिलीवरी में भी प्रॉब्लम आ सकती है। ज़्यादा वजन बढ़ने से pregnancy में भी दिक्कतें आ सकती है, जैसे कि आपको नींद की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको नींद कम आती है। अब अगर बात करें कि कितना चावल खाना चाहिए तो एक हफ्ते में आप तीन से चार बार चावल खा सकते हैं। जिन गर्भवती महिलाओं में जेस्टेशनल डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है या शुगर ज़्यादा रहता है तो ऐसे केसेस में आपको चावल कम खाना चाहिए। चावल खाते वक्त ध्यान रखें कि वो अच्छे से पके होने चाहिए, थोड़े से भी कच्चे ना रहे, क्योंकि इससे आपके पेट में दर्द की शिकायत हो सकती है। कुछ गर्भवती महिलाओं को कच्चे चावल के प्रति क्रेविंग हो जाती है। तो फ्रेंड्स, चावल में आर्सेनिक होता है, ये गर्भ में बच्चे को इफेक्ट कर सकता है, तो कच्चे चावल का सेवन बिल्कुल भी ना करें। कोशिश करें कि चावल रात में ना खाकर दिन में खाएं। pregnancy में अगर आपको सर्दी खांसी बुखार है तो इस टाइम पर आप चावल का सेवन ना करें। तो इन बातों का ध्यान रखकर आप चावल का सेवन कर सकती हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।